सो, आज है सेकेंड ऑफ जुलाई और आप लोग यहाँ पे हैं रोज़ सुबह आठ बजे current affairs के लिए। तो सबसे पहला रिमाइंडर ये है कि agniveer के बैचेस और अग्निवायु के बैचेस शुरू हो चुके हैं, तीस तारीख से ही शुरू हो चुके हैं। तो आप लोग जल्दी से इनमें इनरोल कर लीजिए, क्योंकि क्या होता है ना कि एक भी लाइव क्लास मिस होगा तो आप लोगों को दिक्कत होगी, मतलब फिर आप कैसे डाउट्स अपने क्लियर करेंगे। तो इसलिए मैं नहीं चाहती कि आपके कोई डाउट्स बच जाएं। तो डाउट्स तो ऐसे हम लोग बाद में क्लियर कर लेते हैं, लेकिन लाइव क्लासेस में रहने से ज़्यादा फ़ायदा होता है। सो, आप सभी का स्वागत है। Very good morning, very good morning everyone. Let's start the session. देखिए आज पहले क्या कर रहे हैं, आज आपको पता है कि कुछ नया तो नहीं पढ़ेंगे, लेकिन थोड़ा रिविजन करेंगे। अभी आप दस ऐसे न्यूज़ देखिए जो कि स्पोर्ट्स से रिलेटेड है, फिर दस न्यू जो आपके अपॉइंटमेंट्स है उनसे रिलेटेड आप देखेंगे, फिर पुराने current affairs को सॉल्व करेंगे। तो जो सबसे पहला स्पोर्ट्स न्यूज़ है वो है अडानी स्पोर्ट्स लाइन। ये प्रिंसिपल स्पॉन्सर रहेगा इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का, ठीक है। तो Adani sports line is the principal sponsor. और गाइज आप लोग एक काम करें, पहले सेशन को थोड़ा लाइक कर देंगे और शेयर कर देंगे ताकि सबको पता चल जाए कि यहाँ पे एकदम current affairs की धुआंधार सेशन शुरू हो चुके हैं। और आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, ये current affairs आएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। अडानी क्या बन गया है, स्पॉन्सर बन गया है इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन का, ठीक। नेक्स्ट है कि आप जानते हैं अंडर तेईस जो कि बिश्केक किर्गिस्तान में ये मैच हुआ, यहाँ पर दीपक पुनिया ने रेसलिंग कुश्ती प्रतियोगिता में ब्रॉन्ज मेडल जीता है, यानी कि थर्ड स्थान इनको प्राप्त हुआ है। नेक्स्ट नोवाक जोकोविच जो कि लॉन टेनिस खेलते हैं, ये पहले ऐसे प्लेयर बन गए हैं जिन्होंने चार ग्रैंड स्लैम, चार ग्रैंड स्लैम का मतलब है ऑस्ट्रेलिया, उसके बाद फ्रेंच, फिर विम्बलडन और फिर यू एस। क्योंकि जब आप ग्लोब देखेंगे, जब आप वर्ल्ड मैप देखेंगे तो सबसे ईस्ट में ऑस्ट्रेलिया है और सबसे वेस्ट में यू एस है। I am really sorry, कल मतलब मेरा थोड़ा सा आवाज़ जो है वो फंस फंस गया है, पर आपको कोई दिक्कत नहीं होगी इसमें समझने में, ठीक है। तो ये चार ग्रैंड स्लैम में अस्सी मैचेस जीत लिए इन्होंने। इयॉन मॉर्गन, ये पहले आयरलैंड से खेलते थे, अब इंग्लैंड से खेलते हैं और ये वर्ल्ड कप विनिंग कैप्टन है और इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से अब ले लिया है संन्यास, ठीक है। नेक्स्ट इनका नाम क्या है, सिडनी मैक लाफलिन। तो इन्होंने चार सौ मीटर हर्डल में वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है, ये है ओलंपिक चैंपियन। नेक्स्ट आप देख सकते हैं धनलक्ष्मी, ये थर्ड विमेन, भारत से तीसरी सबसे फास्ट विमेन बन गई हैं। सेकंड है हिमा दास, फर्स्ट कौन है वो आप बताइए।
मैम ये current affairs army clerk के लिए भी हेल्पफुल है, बिल्कुल हेल्पफुल है, एक भी क्वेश्चन मिस नहीं होगा। प्लीज मैम बता दीजिए कि ग्रुप एक्स वाई मैथ्स आते हैं, जनरल um, मतलब कि रीजनिंग न्यूमेरिकल एबिलिटी टाइप के, बहुत टफ नहीं, ठीक है, ओके। और कुछ? हेलो हेलो, आपस में भी हेलो हो रहा है, पूजा को हेलो बोला जा रहा है, ठीक है। नेक्स्ट, नवजीत ढिल्लन, ये बन गए विंस गोल्ड मेडल। तो ये डिस्कस जो आपको दिख रहा है इसको फेंकने में, ठीक है, डिस्कस थ्रो में इन्हों इनको मिल गया है गोल्ड मेडल कोसावनोक मेमोरियल दो हज़ार बाईस, ठीक है। Next Ranji trophy, Ranji trophy पहली बार मध्य प्रदेश जीता है, मुंबई को हराया इसने छह विकेट से। इंडिया दो स्पॉट अच्छा हो गया है, पहले फीफा रैंकिंग में हमारा रैंक था एक सौ छह, अब है एक सौ चार। ओके, साइकिलिस्ट, ये साइकिल चलाते हैं और रोनाल्डो सिंह इनका नाम है। इंटरनेशनल साइकिल का जो टूर्नामेंट होता है, जो चैंपियनशिप होता है, आज तक भारत ने कोई भी मेडल नहीं जीता था, पहली बार इनको पहले ब्रॉन्ज मिला और अब सिल्वर मेडल मिल चुका है, ठीक है। रुमिला धर, रुमिला धर जो कि वेस्ट बंगाल की हैं, इन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। फिर ये पर्वत चढ़ने वाली माउंट अन्नपूर्णा बिना ऑक्सीजन सिलेंडर के स्कालजंग रिंगजिन इनका नाम है, इंडियन है, इन्होंने पर्वत चढ़ लिया है माउंट अन्नपूर्णा का। नेक्स्ट, अब देखिए हो गए आपके स्पोर्ट्स के न्यूज़ जो इस वीक के इम्पोर्टेंट थे। इसी तरह से हम लोग छः महीने के इम्पोर्टेंट स्पोर्ट्स अलग करेंगे, छः महीने के इम्पोर्टेंट अपॉइंटमेंट्स, और ये सबको अलग करके पढ़ेंगे, ठीक है। तो अगर आपको ये बात पसंद आ रही है तो आप एक बार कमेंट सेक्शन में बोल दीजिए जय हिंद, ठीक है, कि हाँ मैम छः छः महीने का अलग अलग करके आप पढ़ा दीजिए, और लाइक भी कर दीजिएगा। देखिए अब संदीप कुमार गुप्ता जी, ये जो गैस वाला चीज़ होता है तो गेल में ये नेक्स्ट चेयरमैन बन गए, ठीक है, संदीप कुमार गुप्ता। के के वेणुगोपाल अटॉर्नी जनरल बने हैं। आर्टिकल नंबर छिहत्तर आपके संविधान का आर्टिकल नंबर छिहत्तर किसके बारे में है? अटॉर्नी जनरल के बारे में है। ये देश के सबसे बड़े लॉ ऑफिसर होते हैं। कौन? Attorney general. अगर सरकार, भारत सरकार पे कोई भी केस होगा तो भारत सरकार के वकील कौन होते हैं? अटॉर्नी जनरल होते हैं। और वेणुगोपाल जो हैं वो अभी हैं तीन महीने आगे आने वाले तीन महीने के लिए भी ये बन गए हैं। साथ ही साथ बिल्कुल जय हिंद देख चुके हैं हम आप लोग का, बहुत अच्छे।
साथ ही साथ एक और बात याद रखिएगा, बार बार एग्जाम में आता है कि ये जो अटॉर्नी जनरल होते हैं ये कब रिटायर करते हैं, तो या तो इनका वर्ष पैंसठ साल का हो जाए या तो इनका कार्यालय छह साल का हो जाए, दोनों में से इनका एज पैंसठ या फिर इनका कार्यालय छह साल का, दोनों में से जो पहले हो जाता है ये रिटायर कर जाते हैं। नेक्स्ट, ये तो आप जानते ही है, पिंटरेस्ट के ये पहले सी ई ओ रह चुके हैं और अब ये स्टेप डाउन यानी उस पोजीशन से हट चुके हैं। नेक्स्ट, मुकेश अंबानी और आकाश अंबानी। तो आकाश अंबानी मुकेश अंबानी के सबसे बड़े बेटे नियो जियो के ये बन गए हैं चेयरमैन, जियो रिलायंस कंपनी के चेयरमैन। फिर वेट लिफ्टिंग में I W F ने प्रेसिडेंट चूज किया है मोहम्मद जालोद को। ओके, ये आपका असेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी है, इसमें कौन बन गए हेड? असेट रिकंस्ट्रक्शन समझा चुके हैं, जिसमें जो आ, आपका गिरवी रखा चीज होता है उसको बेचा जाता है ताकि जो लोन लिया गया है उसकी पूर्ति हो सके अगर कोई लोन नहीं चुका रहा है। नेक्स्ट, तो इसमें अश्वनी कुलकर्णी बन गए, अविनाश कुलकर्णी। नितिन गुप्ता ये चेयरमैन बन गए हैं Central Board of Direct Taxes के, direct tax. I B Tapan Kumar Deka. बाकी आपको पता है रॉ का भी और एन आई ए का भी है ना, रॉ और एन आई ए के चेयरमैन आपको पता ही है, एन आई ए के हैं दिनकर गुप्ता और रॉ के कौन है? समंत कुमार गोयल। नेक्स्ट, मैं मैं नोटिफिकेशन नहीं मिलती तो बेल आइकन दबा लीजिए, हाँ ठीक है। उसके बाद आप देखिए अनिल खन्ना, ये इंडियन ओलंपिक एसोसिएशन के एक्टिंग प्रेसिडेंट बने हैं, क्योंकि नरेंद्र बत्रा जो कि अभी तक थे उनको हटा दिया गया है और ये एक्टिंग प्रेसिडेंट बने हैं जिनका नाम क्या है? अनिल खन्ना। एस एस मुंद्रा, ये B S E Bombay stock exchange के चेयरमैन बन गए हैं। Ranjit Bajaj All India Football Federation के एडवाइजरी ओवरसीइंग, मतलब ये चेयरमैन बन गए हैं जो एडवाइस देगा हमारे फुटबॉल फेडरेशन को। और फुटबॉल में हमारा रैंक एक सौ छह था, अब एक सौ चार हो चुका है फीफा, जो पूरे फुटबॉल का ओलंप ये होता है वर्ल्ड कप, उसमें।
अब क्वेश्चंस आप लोग बनाइए। <clears throat> ऐसे भी आप जानते हैं कि आज मेरा जो आवाज़ है कुछ खास चल नहीं रहा है। वैसे अगर हम आपसे पूछें कि भारत में, थोड़ा स्टैटिक पूछने का मन है आज, भारत में जो फर्स्ट वुमेन ग्रेजुएट हुई थी, इनका नाम क्या है? पहली वुमेन ग्रेजुएट का नाम क्या है? ठीक है, ये दिवस तो आपको पता ही है, डेजर्ट यानी खतरा, तो खतरा सत्रह पे खतरा, तो रेगिस्तान मरुस्थली सत्रह जून। लेकिन इस क्वेश्चन का आंसर क्या होगा? हाँ जी, क्या होगा बताएं जल्दी से। फर्स्ट महिला ग्रेजुएट, कुछ लोग बता रहे हैं, अच्छी बात है। कादम्बनी गांगुली, कादम्बनी गांगुली हमारे देश की पहली महिला ग्रेजुएट रह चुकी हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, और स्टैटिक का क्वेश्चन आपका ये है कि आत्मीय सभा, आत्मीय सभा किसने शुरू किया था? आत्मीय सभा किसके द्वारा शुरू की गई थी? आज आपको थोड़ा सा जी के स्टैटिक पोर्शंस के भी क्वेश्चंस करवाने हैं, तो आप लोग बताइए। आत्मीय सभा, एक करंट अफेयर, एक जी के स्टैटिक, किसने शुरू की थी? हम्म ठीक है, आंसर्स आ रहे हैं, बहुत बढ़िया। इसका आंसर तो आपको पता ही है कि भारत का रैंक कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में सैंतीस है, कॉम्पिटिटिव इंडेक्स में भारत का रैंक सैंतीस है। ये क्या होगा? आत्मीय सभा किसने शुरू किया था? राजा राम मोहन रॉय। राजा राम मोहन रॉय को राजा की उपाधि किसने दी थी? राजा राम मोहन रॉय को, इनका नाम राम मोहन रॉय था, राजा की उपाधि किसने दी थी? बकवास करना मत बंद, मतलब मत बंद कीजिए नहीं बोल रहे हैं, बकवास करना बंद कीजिए और पढ़ाई पे ध्यान दीजिए, वरना यही करते रह जाएंगे। चलें, तो राजा राम मोहन रॉय को राजा की उपाधि देने वाले कौन थे? बहुत बढ़िया, कुछ लोग आंसर दे रहे हैं, अकबर टू। ठीक है, हाँ, आपका national conference of chief secretary, तो हर स्टेट के जो चीफ सेक्रेटरी होते हैं, इसका नेशनल कॉन्फ्रेंस कहाँ हुआ है? धर्मशाला में हुआ है। हाँ, अगर आप लोग को जीके स्टैटिक पोर्शन अच्छा लग रहा है तो एक बार जय हिंद बोल दीजिए। हम पूरा मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री का हर एक सिलसिलेवार ढंग से सवाल आज ही पूछ लेंगे, तो इस एक घंटे को हम लोग काफी अच्छे से यूज कर लेंगे। तो ये तो धर्मशाला है, ठीक है। बी एस पाटिल ये लोकायुक्त बने हैं, ठीक है, अच्छा लग रहा है, ठीक। तो चलो शुरू हो जाओ फिर जीके स्टैटिक पोर्शन के लिए। हाँ ठीक है, तो देखिए सबसे पहले जो लोकायुक्त का एक्ट है ये पास हुआ था उड़ीसा में, लेकिन पहला पोस्ट पोस्ट जो बना, सबसे शुरुआत हुई इसकी महाराष्ट्र से, ठीक है। और सबसे पावरफुल है कर्नाटका का, और सेंटर में जो लोकायुक्त होते हैं उनको सबका हेड लोकपाल कहते हैं, और लोकपाल अपना रिपोर्ट हर साल प्रेसिडेंट को देते हैं, प्रेसिडेंट ही इनको नियुक्त करते हैं। ओके चलिए, तो ये कर्नाटका है। अगला सवाल, वास्को डी गामा भारत किस दिन किस साल आया था? डेट के साथ पूछ रहे हैं, डेट के साथ। हाँ जल्दी बताइए, वास्को डी गामा भारत किस दिन किस साल, एग्जैक्ट डेट। ठीक है, वास्को डी गामा भारत आया था, डेट भी पूछ रहे ना बाबू, ईयर तो चलो ठीक है, फोर्टीन नाइंटी एट में आया, सेवनटीन्थ मई को आया वास्को डी गामा भारत। कहां पे आया, किस जगह आया, किस जगह आया? कैलीकट में आया। किसने इसका स्वागत किया, किसने स्वागत किया वास्को डी गामा का? जल्दी जल्दी बताएंगे, स्वागत किसने किया है वास्को डी गामा का? कमेंट सेक्शन हम देख रहे हैं सबका। हाँ, जैमोरिन ने स्वागत किया है, थोड़ा जल्दी बताएंगे आप लोग, ठीक है। चलिए बढ़िया, इसका आंसर क्या है? चेयरमैन ऑफ सेल्यूलर ऑपरेशन, यानी कि जो मोबाइल का जितना भी कंपनी है उसके चेयरमैन प्रमोद कुमार मित्तल बन गए।
नेक्स्ट, बोगेश्वर एक हाथी है और दो पॉइंट पाँच मीटर तक इसका दांत था, हाथी दांत, इसकी निधन हो गया इसका। बांदीपुर टाइगर रिजर्व में, ये कहाँ है बांदीपुर टाइगर रिजर्व? कर्नाटका में। ओके ठीक है, चलिए अब अगला सवाल है कि वास्को डी गामा के पहले स्पेन से एक व्यक्ति जो कि भारत की खोज में आए थे लेकिन गलती से अमेरिका चले गए, वहां पे उनको बहुत लंबे लंबे लोग दिखे तो उनको लगा ये इंडिया है और उन्होंने उनका नाम रेड इंडियंस रख दिया। तो ये बताएं कि ये कौन थे? हाँ, क्रिकेट आयरलैंड के अगेंस्ट कैप्टन, तो चलिए कौन बने? हार्दिक पांड्या बने, ये तो आपको पता ही है। उनका नाम था क्रिस्टोफर कोलंबस। बहुत बढ़िया। वास्को डी गामा किस देश के थे? वास्को डी गामा थे आपके पोर्तुगल के। वास्को डी गामा पोर्तुगल के थे। Fall of Constantinople, fall of Constantinople किस साल हुआ जिसके कारण भारत तक आने के लिए इनको पूरा वो बनाना पड़ा, मतलब सी रूट बनाना पड़ा? चौदह सौ तिरेपन में हुआ। ठीक है, फॉल ऑफ कॉन्स्टेंटिनोपल चौदह सौ तिरेपन में हुआ। केप ऑफ गुड होप नाम दिया गया था, केप ऑफ गुड होप, जिस रास्ते से वास्को डी गामा आए, तो ये रास्ता कौन सा था? ये अफ्रीका है, ये इंडिया है। वास्को डी गामा पोर्तुगल यहां से इस तरह से आए, तो ये जो रास्ता है ना जहां ये रुके, इसका नाम ये दिए केप ऑफ गुड होप। लेकिन क्या आपको पता है कि इसके पहले क्या हुआ था? कौन भारत आने का कोशिश किए थे जो कि यहीं पे रह गए? उनका नाम था बार्थोलोम्यो डियाज। तो इन्हों ये यहीं पे रह गए, आगे नहीं आ पाए। तो इन्होंने इस जगह का नाम दिया था क्योंकि इनको लगा कि ये इसको पार करना असंभव है, तो जगह का नाम रखे थे केप ऑफ स्टॉर्म्स। लेकिन क्योंकि पोर्तुगल के राजा बहुत बड़े वॉयजर थे, वो चाहते थे कि नई जगह की खोज हो, तो उन्होंने कहा कि नहीं, नेगेटिविटी मत फैलाइए, केप ऑफ गुड होप नाम रखिए। तो आप लोग भी अच्छा होप रखिए कि सब कुछ बढ़िया होगा। ठीक है, चलें तो अच्छा ये क्वेश्चन तो देखें नहीं, ठीक, ये हो गया हार्दिक पांड्या हो गया। फिर इन्ना, ये नाम से पता चल रहा है आपको कि ये तमिलनाडु होगा, ये स्कीम तमिलनाडु का है। ठीक, vertical axis wind turbine and solar P V, ठीक है, हाँ साउथ अफ्रीका में, ठीक, ओके।
केप ऑफ गुड होप वाला हो गया, क्रिस्टोफर कोलंबस हो गया, सीक्वेंस में पूछ रहे हैं क्वेश्चन। आप बताइए कि पोर्तुगीज के बाद कौन लोग दे भारत आए? पोर्तुगल के बाद कौन से देश से लोग भारत आए? तो डच है ना, नीदरलैंड। उसके बाद ये लोग कहाँ के थे? नीदरलैंड के थे, जिसको आप होलैंड भी कहते हैं। उसके बाद अंग्रेज, उसके बाद डैनिश जो कि डेनमार्क से आए, ठीक है। और आखिरी कौन थे? फ्रांस से फ्रेंच। ये चार लोग भारत आए। लेकिन आपको पता है कि भारत में रूल किसने किया? तो रूल अंग्रेजों ने किया दो सौ साल तक। क्या आप उस वॉर का नाम बता सकते हैं जिसमें डच को अंग्रेजों ने हरा दिया और भारत पर रूल किया? क्या उस वॉर का नाम आपको पता है? उस वॉर का नाम है बेदाड़ा, जगह का नाम है। और कौन सा ऐसा वॉर है जिसमें फ्रांस को हराकर अंग्रेजों ने इनको वॉश कर दिया? तो वो जगह का नाम है वॉन्डी वॉश। वॉन्डी वॉश, फ्रांस को हराकर इनको वॉश कर दिया गया, वॉन्डी वॉश। ठीक है, चलें थोड़ा फास्ट करते हैं। First of its kind vertical axis turbine Mumbai में है। उसके बाद अपेडा आठ दिन का आम त्योहार मनाया जा रहा है आम के एक्सपोर्ट को बढ़ावा देने के लिए बहरीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन, कल ही बताए हैं L G B T pride month कब है, किस दिन है, जल्दी बताओ, सब बताया गया है। तो ये है आपका जून महीने में। नेक्स्ट, सेबी के एडवाइजरी चेयरमैन कौन बन गई हैं जो कि आर बी आई की हैं, ये बताएंगे आप जल्दी से। सेबी के एडवाइजरी चेयरमैन कौन बन गई हैं? उषा थोराट। उसके बाद आर बी आई ने साढ़े सत्ताईस लाख का फाइन लगाया है किस बैंक पे? बहुत टाइम दे रहे हैं आज क्योंकि अभी हमको बहुत अच्छा अच्छा क्वेश्चन पूछना है आपसे। Punjab and Sind bank. Next, A P D, Asia and Pacific department, A P D आपको बताना है कि कौन है इसके डायरेक्टर, तो ये है कृष्ण कृष्णा श्रीनिवासन। अगला question, the winning formula of success, पहला स्पोर्ट्स मैगजीन किसके द्वारा लिखा गया है? विनीत कार्निक द्वारा पढ़ाया गया है। विनीत कार्निक ने पहला स्पोर्ट्स मैगजीन लिखा है।
शेनजाओ स्पेस में जाएगा, शेनजाओ फोर्टीन स्पेस में जाने वाला है ये रॉकेट। आप बताइए कि किस देश का रॉकेट है ये जो स्पेस में जाएगा? ये है आपका चाइना का। अगला question, every time E M I on time, ये कैंपेन शुरू किया गया है। Every time E M I on time ये शुरू किया गया है आपका बजाज फिनसर्व का, ठीक है, फिनसर्व का। गुरु साई दत्त, गुरु साई दत्त ये किस चीज से रिलेटेड है, किस स्पोर्ट से रिलेटेड है ये बताएंगे। गुरु साई दत्त किस स्पोर्ट से रिलेटेड है? तो ये आपके रिलेटेड है किससे? बैडमिंटन से। पेगोंग लेक लद्दाख, पेगोंग लेक लद्दाख जो है ये आपको बताना है। हम्म ठीक है, तो ये है आपका रिलायंस जियो ने वहां पे फोर जी सर्विस खोला है, ठीक। यू पी आई और, और ये आपका कितना लिमिट बढ़ा चुका है यू पी आई पेमेंट का, तो पंद्रह हजार लिमिट हो गया है। आयुर्वेद आहार लोगो लॉन्च किया गया है मनसुख मांडविया द्वारा। अब आप बताइए कि ब्रह्मो समाज की स्थापना किसने की थी? एग्जाम में ऐसा ही होता है ना, हिस्ट्री का क्वेश्चन बना रहे हैं, ज्योग्राफी पूछ लिया, ज्योग्राफी का बना रहे हैं, कुछ और पूछ लिया। ब्रह्मो समाज के फादर ऑफ रिफॉर्मर जिनको कहते हैं, तो राजा राम राजा राम मोहन रॉय ने की थी, ठीक है, ब्रह्मो समाज की स्थापना। बहुत अच्छा आप लोग दे रहे हैं क्वेश्चन का आंसर। आत्मीय सभा, आत्मीय सभा की स्थापना भी इन्होंने ही की थी। क्या आप कोई न्यूज़पेपर का नाम बता सकते हैं जो इन्होंने लिखा था? कोई भी न्यूज़पेपर जो इन्होंने लिखा था, शुरुआत की थी? देखिए, फर्स्ट इंडियन या फर्स्ट जर्नल जो कि स्टार्टेड बाय, शुरुआत किया गया था बाय इंडियन, इसका नाम था संवाद कुमोदनी, और ये राजा राम मोहन रॉय ने स्टार्ट किया था संवाद कुमोदनी। तो आप बोलेंगे कि मैम तब फर्स्ट न्यूज़पेपर इन इंडिया कौन सा था?
ये कौन सा था फर्स्ट न्यूज़पेपर इन इंडिया जो कि सेवनटीन एटी में शुरू हुआ? बंगाल गैजेट किसने शुरू किया इसको? बंगाल गैजेट को किसने शुरू किया? जेम्स ऑगस्टस हिक्के ने इसको शुरू किया, ठीक है, जेम्स ऑगस्टस हिक्के ने। उसके बाद फर्स्ट जर्नल बाय इंडियन, तो ये हो गया आपका संवाद कुमुदिनी। एक और जो इन्होंने लिखा था, इनको बहुत सारे भाषा आते थे, तो इन्होंने एक पर्शियन जर्नल भी लिखा था, पर्शियन भाषा में एक जर्नल लिखा था जिसका नाम था मिरात उल मिरात उल अखबार, अठारह सौ बाईस में, ठीक है। आत्मीय सभा अठारह सौ पंद्रह। तो ब्रह्मो समाज किस साल हुआ था? पूछा गया है सारा क्वेश्चन। ब्रह्मो समाज किस साल शुरू किया गया था? हम्म आंसर्स तो नहीं आ रहा मुझे, वीक हो रहे हो तुम लोग, ठीक है। अठारह सौ अट्ठाईस में, समझ में आया? बढ़िया। चलें जल्दी क्वेश्चन बताइए। सिंगल यूज प्लास्टिक किस दिन से बैन किया गया है? बोलते हो जय हिंद, लेकिन जब पढ़ाना शुरू करते हैं तो बहुत लोग भागना शुरू करते हैं। फर्स्ट जुलाई से। रणजी ट्रॉफी किस टीम ने जीता इस साल? मध्य प्रदेश ने। मेडिसेप किस स्टेट का है? मेडिसेप केरला का। गोल्डन अचीवमेंट अवार्ड किसको मिला है? इंटरनेशनल। विजय अमृतराज जो कि लॉन टेनिस खेलते हैं। Central board of direct tax के चेयरमैन कौन बन गए हैं? तो इन कौन बन गए? नितिन गुप्ता बन गए। President of prestigious India International Centre, prestigious India International Centre के प्रेसिडेंट कौन बने हैं? कल ही सब कुछ पढ़ चुके हैं हम लोग। तो ये आपके बन गए हैं कौन? श्याम सरन। तो भारत में अगर भारत किसी से भी न्यूक्लियर बात कर रहा है, न्यूक्लियर के बारे में, तो कौन बात करेंगे? श्याम सरन, या फिर पीस, क्लाइमेट चेंज, ठीक है। बाकी नए अपॉइंटमेंट्स आप देख ही सकते हैं यहाँ पे। यू एन का ओशन कॉन्फ्रेंस कहाँ पे हुआ है?
ये हुआ है आपका लिस्बन में। वुली मैमोथ कहाँ मिला है? कनाडा में। कार्निवोरस प्लांट उत्तराखंड में। ठीक, अब देखिए ये जो आपका ब्रह्मो समाज है ये दो में डिवाइड हुआ, क्या आप बता सकते हैं कौन दो में? तो एक का नाम पड़ा आदि ब्रह्मो समाज, समाज या सभा जो भी बोल लो, ठीक है, समाज ही बोलते हैं। और एक का नाम पड़ा भारतीय ब्रह्मो समाज। ये डिवीजन कब हुआ? अठारह सौ छियासठ में। अब पूछा क्या जाता है कि आदि ब्रह्मो समाज को किसने शुरू किया, ठीक है, और आ, ये भारतीय ब्रह्मो समाज को किसने शुरू किया? तो भारतीय ब्रह्मो समाज को शुरू करने वाले थे केशव चंद्र सेन, और आदि ब्रह्मो समाज को देवेंद्र नाथ टैगोर, ठीक है, रविन्द्रनाथ टैगोर के फादर देवेंद्र नाथ टैगोर ने एक और समाज शुरू किया था जिसका क्या नाम था? तत्व बोधिनी सभा। तत्व बोधिनी सभा, ये शुरुआत किया गया था देवेंद्रनाथ टैगोर द्वारा, तत्व बोधिनी सभा। क्लियर है यहां तक? कोई दिक्कत है? बाद में जाके और भी स्प्लिट हुआ। एक और जो आपको पढ़ना है वो भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आर्य समाज। ये किसने शुरुआत की आर्य समाज की और किस साल? मूल शंकर, मूल शंकर के नाम से जाने जाने वाले, हाँ, दयाराम दयानंद सरस्वती, ने अठारह सौ पचहत्तर में शुरुआत हुई आर्य समाज की। नहीं मजा आ रहा है, नहीं मजा आ रहा है, बंद कर दे, ये current affairs ही करना है। इन्होंने नारा दिया था गो बैक टू वेदास। जय हिंद लिख दो जिसको चा, जो चाहता है कि नहीं स्टैटिक भी मैम बीच में बताते रहिए, अदरवाइज फिर हम लोग current affairs में आ जाएंगे। और जो लोग नहीं चाहते हैं तो वो लिख दीजिए current affairs. हमको लगा ये सब इम्पोर्टेंट है, बार बार आ रहा है तो हम पूछ बता देते हैं आप लोगों को। इन्होंने लिखा था सत्यार्थ प्रकाश, ठीक है, तो बीच बीच में current affairs भी कर देते हैं। ये देखिए ये कौन से कैप्टन है, तो ये इयॉन मॉर्गन है, दो देश से खेले। साओ जोआओ फेस्टिवल, हाँ साओ जोआओ फेस्टिवल किस स्टेट में होता है? तो ये स्टेट है आपका गोवा। अगला क्वेश्चन है नेशनल लॉजिस्टिक एक्सीलेंस अवार्ड किस शहर को मिला है? मालगाड़ी का काम करने के लिए न्यू दिल्ली को। Next B R O cafe, B R O cafe border road organisation में जो कैफे है ये आपका खोला गया है। पचहत्तर। जंपिंग स्पाइडर जिसका नाम है स्यूडोमोग्रस सुद्धि, स्यूडोमोग्रस सुद्धि, ये आपका कहाँ मिला है जंपिंग स्पाइडर? तो इससे आपको पता, ये राजस्थान के डेजर्ट में मिला है, ठीक है, जंपिंग स्पाइडर। सुद्धि कुमार आर्कियोलॉजिस्ट हैं, इन्होंने इसको खोजा है। Kempegowda international award, Kempegowda international award किस स्टेट में दिया जाता है? तो इन्हीं के नाम पे एयरपोर्ट भी है बेंगलुरु में, कर्नाटका। पद्मा ब्रिज कहाँ पे खोला गया है, जिसमें रोड भी है रेल भी है? तो पद्मा ब्रिज खोला गया है आपका बांग्लादेश में। न्यू रिकॉर्ड की most wicket in in power play T twenty history किसने लिया है? तो मोस्ट विकेट लेने वाले कौन है? इनका नाम है भुवनेश्वर कुमार। अगला क्वेश्चन, अडानी एनर्जी प्रोजेक्ट जो है तीन सैंतीस सौ मेगावाट का, ये है आपका आंध्र प्रदेश में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीब कल्याण योजना को कितने साल पूरे हो चुके हैं? गरीब कल्याण योजना को दो हज़ार बाईस में दो साल पूरे हो गए, दो हज़ार बीस में शुरू हुआ था। नेशनल इंश्योरेंस अवेयरनेस, इंश्योरेंस होना चाहिए अट्ठाईस जून, ठीक है। अगला national statistics day, P C Mahalanobis ji का बर्थडे किस दिन होता है? ये होता है आपका उनतीस जून। International day of tropics, tropics के लिए है आपका उनतीस जून। Zoljanah into space, solid fuel rocket, Zoljanah ये ईरान। अगला क्वेश्चन है, टाटा पावर सोलर, भारत का largest floating solar power plant Tata power solar को कहां पे कमीशन किया गया है? केरला में। वन हेल्थ पायलट इनिशिएटिव ये लॉन्च किया गया है किस शहर में? पायलट इनिशिएटिव को लॉन्च किया गया है बेंगलुरु में। कौन है chairman of Bombay stock exchange? Bombay stock exchange के चेयरमैन कौन है? तो ये है S S Mundra. Next I R D C L, I R D C L के सी ई ओ कौन है? ये जो डेप्ट रिजॉल्यूशन वाला बात हुआ है, पढ़े अभी हम लोग, अविनाश कुलकर्णी। वर्ल्ड बैंक ने भारत में लॉजिस्टिक ट्रेन यानी कि मालगाड़ी चलाने के लिए कितना पैसा दिया है? दो सौ पैंतालीस million. Next question, World Bank ने रोड सेफ्टी प्रोग्राम के लिए भारत को कितना पैसा दिया है? दो सौ पचास मिलियन यू एस डॉलर, ठीक है। फिर आप बताएं कौन सा company wearable A T M card and offline U P I शुरू किया है? तो ये कंपनी आपका एस मनी, कल बताए थे। ट्रांसिल्वेनिया, ये बताएंगे ट्रांसिल्वेनिया जो है ये किस देश में है, ये शहर किस देश में है? हाँ मिलेगा मिलेगा। ट्रांसिल्वेनिया जो है ये है आपका रोमानिया में। The life and time of George Fernandes, George George Fernandes जो कि नेता थे आपके, है ना, पॉलिटिशियन थे, इन पर किताब लिखा गया है। किसने वो किताब लिखा है? इन पर किताब लिखा गया है राहुल राम गुदाम द्वारा, गुंदाम द्वारा। साप्रोजी पालोनजी पालोनी पलोनजी का निधन हो गया है, तो ये पलोनजी ग्रुप के ही मालिक थे।
छह सौ यू एस डॉलर छह सौ बिलियन का ग्लोबल इंफ्रास्ट्रक्चर ये किसने बनाया है? तो ये बनाया गया है आपका जी सेवन लीडर्स द्वारा। ठीक है, सिंगल यूज प्लास्टिक को अगर आप बेचते हैं स्कूल में तो एक केजी पे पचहत्तर रुपए मिलेगा आपको। ये शुरुआत की गई है हिमाचल प्रदेश द्वारा। एलिफेंट एक्सीडेंट से डेथ ना करे इसके लिए ऑटोमेटिक सायरन चलेगा। ये सायरन किस स्टेट में अनाउंस हुआ है? ये अनाउंस हुआ है आपका ओडिशा में। गेबॉन और टोडो ये दो देश हैं जो कि कॉमनवेल्थ गेम्स, कॉमनवेल्थ नेशंस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं। ये कौन से आपके जो कॉन्टिनेंट है उसके देश हैं? ये है अफ्रीका के। सुप्रीम कोर्ट ने अभी अभी बोला है कि बच्चा जो एबॉर्शन होता है, ठीक है, तो एबॉर्शन कोई भी प्रेग्नेंट औरत नहीं करा सकती, ये आपका बोला गया है। आप बताएं कि किस कंट्री में? अमेरिका में। कौन से कंट्री की सिडनी मैकलाफिंगली, ये इन्होंने सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं चार सौ मीटर हर्डल रेस में। तो ये कौन से कंट्री की है? ये है आपकी अमेरिका की। ठीक है, next question, next question three Yaogan thirty five remote sensing satellite कौन से कंट्री ने अभी इसको लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया गया है चाइना द्वारा। Next, which state has become the first state to have its own red list of birds? ये स्टेट बता रहा है कि हमारे यहाँ चिड़िया जो है वो खत्म होते जा रही है, मरते जा रही है, तो रेड लिस्ट बनाया गया है कि कौन सी चिड़िया खत्म हो रही है। देखिए केरला, केरला कह रहा है कि बहुत सारी चिड़िया का निधन हो रहा है, तो चौंसठ वैरायटी का लिस्ट बनाया है ये। ओखला स्पीड टेस्ट में हमारा रैंक कितना है? हमारे देश में इंटरनेट जो है वो उसका रैंक, तो ये है एक सौ पंद्रह। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्या है, एक second, under seventeen Asia championship किसने जीता है? भारत ने। दिमित्री मुरातोव, इनको पीस नोबेल प्राइज मिला है, इन्होंने अपना नोबेल प्राइज बेच दिया है किस देश के बच्चों की मदद करने के लिए? यूक्रेन।
वाणिज्य भवन की उद्घाटन किस नेता ने की है? वाणिज्य भवन तो उद्घाटन तो मोदी जी ही ना करेंगे। डिजिटल नोमैड वीजा सब पढ़ाया गया है, रिवीजन है आज। मंडे से फ्राइडे तक जो पढ़ाया गया उसका रिवीजन है। फटाफट आंसर। इंडोनेशिया। देखिए जो नए बच्चे हैं मंडे से क्लास कीजिए, ट्यूसडे वेंसडे से सब समझ में आने लगेगा। मंडे को पढ़ाएंगे फिर क्वेश्चन पूछेंगे, फिर पढ़ाएंगे फिर क्वेश्चन पूछेंगे, फिर वेडनेसडे को थोड़ा सा रिवीजन, फिर थर्सडे फ्राइडे सैटरडे को पूरे वीक का रिवीजन। इस तरह से सब कुछ याद हो जाएगा, ठीक है, सब याद हो जाएगा। Monkey pox, Indo Nepal Bharat train चल रहा है, कहां से शुरू हुआ है? तो न्यू दिल्ली से चलना शुरू हुआ है। Suraj Nutan solar power power station, ये जो प्लांट है, ठीक है, तो ये बेसिकली कुकर जैसा है, छोटा सा, ये आई ओ सी एल ने बनाया है, I O C L Indian Oil Corporation ने। पीयूष गोयल जी ने मैंगो फेस्टिवल शुरू किया है। पीयूष गोयल जी ने मैंगो फेस्टिवल कहाँ पे शुरू किया गया है? बेल्जियम ने, ठीक है। N I P F P, N I P F P इसके कौन बन गए हैं डायरेक्टर? Are Kavita Rao. फिर आप बताएं, थोड़ा सा पुराना पूछ रहे हैं, फ्रेंच ओपन दो हज़ार बाईस किसने जीता है? Who has recently won the title of French Open दो हज़ार बाईस? हाँ, फ्रेंच ओपन जीतने वाले हैं राफेल नडाल। अगला क्वेश्चन कि पुनीत सागर अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया है? पुनीत सागर अभियान किसके द्वारा शुरू किया गया है? एन सी सी। श्रेष्ठ स्कीम, श्रेष्ठ स्कीम ये लॉन्च किया गया है डॉक्टर वीरेंद्र कुमार द्वारा। अगला क्वेश्चन, सब पढ़ाया गया है, थोड़ा रेगुलर रहिएगा तो आपको भी समझ में आ जाएगा। संप्रीति एक्सरसाइज भारत और किस देश के बीच में होता है? संप्रीति होता है भारत बांग्लादेश। यूनियन बैंक के एम डी कौन बन गए हैं? यूनियन बैंक के एम डी बन गए हैं ए मणिमेखलाई। फिर आप बताएं कि रिसेंटली कौन से स्टेट ने अभी में प्रेसिडेंट हमारे गए और वहां पे Sant Kabir academy and research centre को खोला गया, तो ये स्टेट है कबीर के लिए Uttar Pradesh. National food laboratory ये F S S A I food safety and standard authority of India का ये इनॉग्रेट किया गया है बिहार में, ठीक है। Golden couch for best documentary at Mumbai International Film Festival.
ये मिला है turn your body to the sun. फिर आपसे पूछा जा रहा है कि बच्चों पर जो एग्रेशन होता है, इनोसेंट बच्चों पे, आप बताएं कि ये एग्रेशन के लिए कौन सा दिवस है? तो चार जून को हर साल हम सबको बताएंगे कि बच्चों पे एग्रेशन नहीं होना चाहिए, ठीक है। लिक्विड मिरर भारत में और एशिया का सबसे बड़ा लिक्विड मिरर यानी कि जो टेलीस्कोप बना है वो लिक्विड मिरर का बना हुआ है। ये कहाँ पे है? तो ये बनाया गया है आपका हिमा ये उत्तराखंड में, ठीक है, नैनीताल उत्तराखंड में, हिमा हिमालय के रेंजेस में बनाया गया है। ऑफिशियली कौन से देश ने अपना नाम बदल दिया है? टर्की ने तुर्केई कर दिया है, तुर्केई, ठीक है, तुर्केई। फिर आप बताएं कि B C A bureau of civil aviation security B C A S के नए डायरेक्टर जनरल कौन बन गए हैं? तो ये बन गए आपके जुल्फिकार हसन। सशस्त्र सीमा बल एस एस बी के डायरेक्टर जनरल कौन बन गए हैं? तो इनका नाम क्या है? Sujoy Lal Thaosen. Next question, Crimean Congo में क्रीमियन कॉन्गो हेमोग्राफिक फीवर नया रिकॉर्ड, कितना नंबर बहुत सारा उसमें बढ़ गया है, तो किस देश में ये हुआ है? आपका इराक में। इराक में दिमाग के बुखार से लोग मर रहे हैं वहां पे। पुष्कर सिंह धामी जी ने पहले तो ये हार गए थे, लेकिन मंत्री हैं तो छह महीने के अंदर अंदर कहीं ना कहीं से विधायक बनना है। तो देखिए पहले जब ये हारे थे और अब जीत गए, तो ये कहाँ से हारे कहाँ से जीते? तो खातिमा डिस्ट्रिक्ट उत्तराखंड से हारे थे और अब चंपावत से जीत गए, ठीक है। Next, G S T compensation, central government state government को पैसा देती है, जी एस टी का शेयर देती है, कितना दी है इस बार कंपनसेट की है? तो eighty nine thousand nine hundred twelve crore से। स्टैटिस स्टैटिक्स मंत्री मिनिस्ट्री ने अभी बोला है कि इकोनॉमिक ग्रोथ हम लोग का बढ़ने वाला है। हम लोग कितना बढ़ने वाले हैं? तो हम लोग बढ़ रहे हैं अभी, मतलब ऑलमोस्ट सेवन परसेंट था पहले, लेकिन अब बोल रहे हैं एट पॉइंट एट परसेंट तक बढ़ेंगे। मतलब एट पॉइंट एट परसेंट था, अब सेवन परसेंट बोल रहे हैं, ऑप्शन में था हाँ। चले next, ready to eat brand, इस क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट सेक्शन में देंगे। बाकी आपको बता दिया जाए एक सेकेंड, कि बैचेस जो हैं वो शुरू हो चुके हैं, ठीक है। चाहे आप agniveer पढ़ रहे हैं, चाहे आप डिफेंस में AFCAT, C A P F, C D S या फिर डिफेंस महापैक में पढ़ रहे हैं, या आप एस एस सी की तैयारी कर रहे हैं, डी डी ए की तैयारी कर रहे हैं, ए आई की तैयारी कर रहे हैं, या महापैक लेकर सब चीज़ की तैयारी कर रहे हैं, तो सारे क्लासेस शुरू हो चुके हैं। अब आपको क्या करना है कि पहले तो हमको कमेंट सेक्शन में बताना है कि आपको एग्जैक्टली किस चीज़ का टोटल, मतलब आ, कोई भी चीज़ का क्लास, किस चीज़ की क्लास चाहिए, स्पोर्ट्स की क्लास चाहिए, स्कीम्स की क्लास चाहिए, छः महीने का current affairs चाहिए, क्वेश्चन आंसर चाहिए कि थ्योरी क्लास चाहिए, तो वो कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, ठीक है। बाकी बैचेस में किस तरह से एनरोल करना है तो आप जानते हैं कि आपको कुछ नहीं करना है, बस गूगल पे जाना है। गूगल में आपको लिखना है अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन, ठीक है। तो आप इस वेबसाइट पे जब क्लिक करेंगे तो ऑल कोर्सेज में जाएंगे। अब देखिए, पहले अगर ऑल कोर्सेज के पहले मैं आपको दिखा दूं कि हर एग्जाम की तैयारी यहाँ पे कराई जा रही है, चाहे आप सिविल इंजीनियरिंग कर रहे हो, चाहे आप मैकेनिकल कर रहे हो, चाहे आप इलेक्ट्रिकल कर रहे हो, सारे एग्जाम्स की आपको तैयारी कराई जा रही है। तो बस आपको क्या करना है, आपको अपना सोच लेना है कौन सा एग्जाम है। अगर नहीं सोच पा रहे हैं, लग रहा है डिफेंस के सारे एग्जाम्स की तैयारी करना है, तो आप डिफेंस महापैक दे दीजिए, ले लीजिए। सबसे अच्छा agniveer अगर आपको करना है, agniveer आर्मी का कल से एक जुलाई से फॉर्म भराना शुरू हो चुका है, तो यहाँ पे व्यू ऑफर्स में जाइए आप सीधे, पहले तो कोड लगा लीजिए वाई थ्री थ्री टू, ताकि agniveer बैच आपको सिर्फ one thousand forty nine forty three rupees में मिल जाए, और पढ़ाई शुरू कर दीजिए। बस इसमें सारा सब चीज़ कवर है। अगर मान लीजिए उसी तरह से डिफेंस में जाके agniveer वायु का करना है, तो यहाँ पर आप देख लीजिए, यहाँ पे भी आप व्यू ऑफर में जाइए, कोड इस्तेमाल कीजिए वाई तीन सौ बत्तीस। अच्छा, बहुत सारे बच्चे ये करके छोड़ देते हैं, उसके बाद कंटिन्यू करके अपना नाम लिखिएगा ना, और सब लिख के फिर कंटिन्यू करके पेमेंट भी कीजिएगा। बाकी AFCAT की बैचेस भी शुरू हो चुकी है गाइज, तो ये लास्ट बैच होगा शायद AFCAT का। ये सिलेक्शन ई किट बैच है जिसमें सब पी डी एफ वगैरह मिल जाएगा, इसको तो एकदम मिस मत करना। वाई थ्री थ्री टू करके इस पर क्लिक कीजिए, two thousand one hundred eighty four rupees में ये बैच मिल जाएगा। तो ये सारे बैचेस है। बाकी सी डी एस भी आपको दिख रहा है, C D S, C I S F, Assam Rifles, ठीक है, I T B P, सारे बैचेस यहाँ पे मिल जाएंगे। टेरिटोरियल आर्मी, तो ये आपको, और अगर मान लीजिए आपको लग रहा है कि सारे एग्जाम्स की तैयारी करनी है तो बेस्ट बैच है आपका कि डिफेंस का महापैक आप ले लीजिए, आराम से वाई तीन सौ बत्तीस कोड यूज करके आपको ये मिल जाएगा दो हजार तीन हजार दो सौ उन्नीस रुपए में। और बैठ के पढ़ाई कीजिए। अभी भी डबल वैलिडिटी ऑफर है, लेकिन आज ये खत्म हो जाएगा, तो सतहत्तर परसेंट डिस्काउंट और डबल वैलिडिटी ऑफर, लेकिन आज किसी भी समय खत्म हो जाएगा क्योंकि आज का है नहीं ऑफर, ठीक है। गेट इंजीनियरिंग एग्जाम को आप देख सकते हैं यहाँ पे, तो इसलिए जल्दी से जल्दी ले लीजिए। अगर महापैक ले रहे हैं ना तो ये तो आपको तुरंत ही हट जाएगा अभी कुछ देर में, तो अभी भी एकदम लास्ट मोमेंट है। बाकी आप व्यू ऑफर्स जा सकते हैं, A A I, D D A, S S C J E, her state का ए ई जे ई, सब आपकी तैयारी यहाँ पर हो जाएगी। सिविल महापैक में उसी तरह से इलेक्ट्रिकल का है, उसी तरह से आपका मैकेनिकल का है, ठीक है। बाकी बैचेस, अगर एक पर्टिकुलर बैच लेना है तो आप क्या कर सकते हैं कि सीधे यहाँ पे आप ए ए आई में आ जाइए या D D A J E में आ जाइए। और हम इसमें क्या पढ़ाते हैं, जी के पूरा और current affairs. मेरी क्लासेस की टाइमिंग नौ बजे सुबह में होती है, ठीक है। So thank you for this session, hopefully आपको मजा आया होगा। कमेंट सेक्शन में बताइएगा किस चीज़ की क्लास चाहिए, मैं उसको प्रोवाइड करा दूंगी। Thank you. हाँ बिल्कुल, एयरफोर्स एग्जाम के लिए भी इंपॉर्टेंट है। वेन्यू हम लिस्ट बता देते हैं अभी, ठीक है। Thank you.